exercise second a का question number 8 का second part है x to the power a upon x to the power minus b की power a minus b x to the power b upon x to the power minus c की power b minus c गुना x to the power c upon x to the power minus a की power c minus c c minus a is equal to 1 इसमें भी हमें यही प्रूज करना है कि यह वाला part is equal to k इधर वाला part left hand side वाला part बराबर है right hand side के ठीक है तो आपको मालूम है जब यह powers दे रखी होती है बाहर भी bracket के बाहर power दे रखी होगी तो इन powers की multiply हो जाती गुना करने ही आने है ठीक है तो कैसे करेंगे x to the power a की गुना हो जाएगी a minus b से upon x to the power minus b की गुना हो जाएगी a minus b से सही है फिर गुना x to the power b की गुना हो जाएगी b minus c से upon x to the power minus c की गुना हो जाएगी b minus c से ऐसा ही इसमें भी करना है x to the power c की गुना हो जाएगी c minus a से upon x to the power minus a की गुना हो जाएगी c minus a से ठीक है आब इसकी गुना भी कर लेते हैं यहीं एक्ष्ट पावर A स्कॉार माइनस AB आगया अपन यहां पर आ जाएगा एक्ष्ट पावर माइनस BA और माइनस माइनस प्लस हो जाता है प्लस B स्कॉार ठीक है ऐसे ही इसमें करेंगे एक्ष्ट पावर B की B से गुना हो जाएगी B स्कॉार और माइनस BC अपन एक्ष्ट पावर माइनस BC हो गया माइनस माइनस प्लस हो गया C स्कॉार ठीक है गुना एक्ष्ट पावर C स्कॉार माइनस AC अपन एक्ष्ट पावर माइनस AC और प्लस माइनस माइनस प्लस हो गया A स्कॉार ठीक है अग्ष्ट पावर को उपर गजाएंगे यानि एक्ष्ट पावर A स्कॉार माइनस AB यह माइनस BA उपर जाएगा प्लस का BA हो जाएगा और यह माइनस का B स्कॉार ठीक है ऐसे ही इसमें करेंगे गुना X to the power यह B square पहले उपरवादी निकलेंगे BC तो यह minus BC उपर जाएगा plus का BC हो गया और यह plus का C square minus का C square हो गया फिर से घुना लगेगा और इसमें भी ऐसे ही करेंगे X की power आ गई C square minus AC और इसको उपर लेदाएगे plus का AC और minus A square ठीक है अब आपको मालूम है जब गुना का साइन होता है और सेम बेस होता है तो इसकी powers जुड़ जाती है यानि कि अब हम इसे कैसे लिखना है X to the power A square minus AB plus BA minus B square यह वाली लिख देंगे B square minus BC plus BC minus C square फिर यह वाली लिख देंगे C square minus AC plus AC minus A square ठीक है अब जो जो आपको इसमें कट सकता है वो काट सकता है यह plus का A square है यह minus का A square है यह कट जाएगा 0 आगया minus AB और plus AB यह कट गया minus का B square plus का B square यह भी कट जाएगा minus का BC plus का BC यह कट गया minus C square plus का C square यह कट गया minus AC plus AC यह कट गया यहनि क्या आगया X to the power 0 is equal to 1 ठीक है यह मुण पास यह मुण शुर्ड़ण यह कट जाएगा